जय हिंद साथियों, आप सभी का अपने YouTube channel computer Gyan classes में स्वागत है। साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में इंसर्ट टैब के बारे में, जिसमें कि पहले की पहले वाले आप वीडियो में आप लोग होम टैब के बारे में पूरा कम्प्लीटली पढ़ चुके थे। तो आज हमारा जो है Microsoft Office Word का जो है सेकंड वीडियोज़ है और इस वीडियोज़ में हम बात करेंगे इंसर्ट टैब के बारे में। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, बिना देरी किए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को ओपन करते हैं। तो सबसे पहले करना क्या है, विंडोज़ प्लस आर की प्रेस करते हैं। जैसे कि इसको ओपन करने के कई तरीके हमने पिछले वीडियो में बताया था, तो उसमें से किसी एक तरीका का प्रयोग करके आप एम एस वर्ड को जल्दी से ओपन कर लीजिएगा। और ओपन करने के बाद उसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये होम टैब में जितने भी ऑप्शंस और ग्रुप्स होते हैं, इन सबको हम पिछली वीडियो में पूरा कम्प्लीटली पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंसर्ट टैब के बारे में। तो जब हम इंसर्ट टैब पर क्लिक करते हैं तो इस इस रिबन में जो है आपको विभिन्न प्रकार के फॉर्मेटिंग टूल या स्टैंडर्ड टूल बार प्रदर्शित हो रहे हैं। उसके बारे में हमें पढ़ना है कि किन ऑप्शन का प्रयोग किस वर्क के लिए किया जाता है, ठीक। सबसे पहले हमारा जो है ये दूसरा टैब है जिसको इंसर्ट टैब कहा जाता है, इंसर्ट टैब बोला जाएगा। और इसमें जो पहला ग्रुप हमारा वो पेजेस ग्रुप है। वो कौन सा ग्रुप है? पेजेस ग्रुप है। और इस ग्रुप में पहला ऑप्शन जो आता है कवर पेज का आता है। यहाँ पर लिखा गया है कवर पेज। कवर पेज का प्रयोग हम वहाँ पर करते हैं जहाँ पर हम अपने डॉक्यूमेंट में डॉक्यूमेंट जो भी बनाए रहते हैं उसमें कवर ऐड करने के लिए करते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे कि हमारे पास जो है एक पेज है और इस पेज में कोई भी कवर नहीं लगा है। तो यदि हम कवर पेज पर यहाँ पर क्लिक करते हैं तो इसमें से विभिन्न प्रकार के फॉर्मेट्स आ जाते हैं कवर पेज के। जैसे कि मैं अगर ये वाला ले लेता हूँ तो यहाँ पर देखेंगे हमारा जो डॉक्यूमेंट पेज खुला था वो नीचे चला आता है और उसके ऊपर जो है एक कवर पेज लग जाता है। अब यहाँ पर हम इसमें कुछ संशोधन वगैरह कर सकते हैं। जैसे ईयर में मैंने यहाँ पर 2022 लिख दिया और डॉक्यूमेंट का टाइटल हमने लिख दिया Microsoft Microsoft office Microsoft office 2021 लिख देते हैं, ठीक। ये हमारा इस सॉफ्टवेयर का हम नोट्स बना रहे हैं, तो इस हिसाब से ये जो कवर पेज है हमारा ऐसे तैयार होता है। बाकी इधर अपना चेंज वगैरह कर लीजिएगा, जैसे यहाँ पर ऑथर हो गया, कंपनी का नेम हो गया और डेट वगैरह हो गया, ठीक। बाकी आप अलग से इसमें भी कोई भी पिक्चर वगैरह ऐड करके आप बना सकते हो अच्छे से, ठीक। तो ये हमारा इस तरीके से हम मतलब कवर पेज का निर्माण कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट फाइल में। डॉक्यूमेंट क्या होता है?
बहुत से जो पेज आप बनाओगे उन बहुत से पेज के जो समूह होते हैं, या बोल सकते हैं ए सेट ऑफ पेज या group of page is also known as a documents, ठीक है। मतलब बहुत से पेज मिल करके एक डॉक्यूमेंट का निर्माण करते हैं और उसी डॉक्यूमेंट के पहले वाले पेज को हम कवर पेज बोलते हैं, जो ये बन चुका है, ठीक। इसके बाद देखेंगे हमारे पास एक पेज है, इसमें हम अपना वर्क करेंगे और जैसे जैसे ये फिल हो जाएगा पूरा, जैसे जैसे मैं डाटा बनाता जाऊंगा, इंटर करता जाऊंगा, उसके बाद जैसे ही आएंगे नीचे एक नया पेज आ जाता है ऑटोमेटिकली। यहाँ पर क्या एक नया पेज आ जाता है। तो यदि आप में ये नया पेज ऐसे इंटर करके या नहीं लिखना चाहते हो, मतलब डाटा बिना बनाए आप नया पेज लाना चाहते हो, तो आपको ब्लैंक पेज पर क्लिक कर देना है। ब्लैंक पेज पर क्लिक करने से क्या होगा, आपके पास एक और पेज आ जाएगा। देखिए अब हमारे पास तीन पेज हो चुके हैं, दो पेज डाटा बनाने के लिए हो गया और एक पेज हमारा डॉक्यूमेंट का कवर पेज तैयार हो चुका है, ठीक। और इसी तरीके से हम पेज को ब्रेक भी कर सकते हैं, पेज को कहीं से भी क्या कर सकते हैं, ब्रेक कर सकते हैं। अभी ध्यान से समझिएगा इसमें पेज ब्रेक वाले में होता क्या है। जैसे मैं पेजेस ग्रुप और पेजेस और ग्रुप के बीच में इस पॉइंटर को क्लिक करता हूँ, ठीक है। कर्सर हमारा यहाँ पर है, जैसे हम पेज ब्रेक करेंगे तो हमारा पेज वहाँ से ब्रेक होता है जहाँ पर कर्सर होता है, ठीक है। तो काफ़ी बार एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है कि पेज ब्रेक कहाँ से होता है, या पेज ब्रेक में होता क्या है, या पेज ब्रेक में पेज किस स्थान से दो भागों में टूटता है या ब्रेक होता है। तो वहाँ पर आपको यही बताना है, कर्सर, कर्सर की जो पोजीशन होती है उसी के आधार पर हमारा पेज जो होता है क्या होता है, ब्रेक होता है, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन, ये तो पेजेस ग्रुप आपका कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम जो है दूसरा ग्रुप हम लोगों का है वो है टेबल ग्रुप, ठीक है। तो इसको मैं एक काम करता हूँ, इन सबको गायब कर देता हूँ कवर ओवर को, ठीक है। तो यहाँ से मैं कंट्रोल डब्लू प्रेस करूँगा तो ये पेज गायब हो जाएगा, कंट्रोल एन से नया पेज ले आऊँगा, ठीक। अब यहाँ पर हमारा जो है दूसरा जो टैब सॉरी ग्रुप है वो हमारा इंसर्ट टैब में दूसरा ग्रुप टेबल ग्रुप है। टेबल्स ग्रुप का प्रयोग आप वहाँ करोगे जहाँ पर आपको एक टेबल की ज़रूरत होगी, रो अथवा कॉलम्स या सेल की ज़रूरत पड़ेगी, वहाँ पर आप टेबल का निर्माण कर सकते हो टेबल ग्रुप के अंतर्गत। इसमें करना क्या होता है, जैसे मान लेते हैं आपको टेबल बनाना है, पाँच कॉलम लेने हैं और बीस या पच्चीस रो लेने हैं, तो यहाँ पर जाएंगे। वैसे इस पर अगर आप पॉइंटर को ना ऐसे स्क्रॉल करोगे या फिर मूव करोगे ले जा करके पॉइंटर को, तो ये अपने आप टेबल बना देता है, लेकिन ये इससे ज़्यादा नहीं बना पाएगा। तो उसके लिए हमको इंसर्ट टेबल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद नंबर ऑफ़ कॉलम हम फाइव ले लेते हैं और यहाँ पर नंबर ऑफ रो ट्वेंटी फाइव ले लेते हैं, ठीक। उसके बाद यहाँ से ओके कर देते हैं। आप देखेंगे कि हमारे पास टेबल बन चुका है, ठीक है। अब ये जो टेबल बना है इसमें जैसे मैं सीरियल नंबर के लिए इसको एडजस्ट कर लेना, ऐसे जाओगे पॉइंटर दोनों साइड में बनेगा, ठीक है। इसको इतना एडजस्ट कर दिया हमने, ये हो गया स्टूडेंट नेम, ये सीरियल नंबर, ये स्टूडेंट नेम और ये उसका या उसके पिता का नाम, फादर्स नेम हो गया, एड्रेस हो गया और यहाँ पर मोबाइल नंबर लिख लेना, ठीक है। करना क्या है, यहाँ पर एस आर नंबर लिख लेना, मतलब सीरियल नंबर, स्टूडेंट नेम हो गया, है ना, उसके बाद उसके फादर्स नेम हो गया, फादर्स नेम ले लेते हैं और उसके बाद एड्रेस ले लेते हैं और फिर मोबाइल नंबर ले लेते हैं। वैसे आप इसको और छोटा भी कर सकते हैं, छोटा करेंगे तो ये पूरा सेट हो जाएगा, ठीक। तो करना क्या है, इन सबको पूरा ऐसा सेलेक्ट करना और होम टैब में जा कर के इसके फॉन्ट के साइज़ को छोटा कर लेना, ठीक। ऐसे छोटा करके मोटा कर सकते हो, ठीक। बाकी अगर सेट करना है तो इसकी अब यहाँ से मार्जिन्स को मार्जिन्स को क्या करेंगे, जब सेट कर देंगे तो ये अच्छे से सेट हो जाता है। अभी ना, अब इसमें आप अगर मैटर को बड़ा भी कर देते हो तब भी कोई दिक्कत नहीं आती है, ठीक है। बाकी सब उसमें क्या होगा, एडजस्ट हो जाएगा। जैसे फादर्स नेम हो गया, स्टूडेंट नेम एडजस्ट कर लेना ऐसे, ठीक। बाकी मोबाइल नंबर हो जाएगा। अब आप डाटा लिख कितना रहे हो, टाइप कितना करो, ये सब हो जाएगा। मोबाइल नंबर हो गया। अब इसके ऊपर इसके ऊपर आप अपने इंस्टीट्यूट, कोचिंग वगैरह जो भी कुछ है उसके मतलब हेडिंग को लिख सकते हैं, टाइटल को, ठीक। इस तरीके से हम टेबल का निर्माण कर सकते हैं, ठीक। अब इसके बाद आगे चलते हैं। इसमें देखो टेबल में ड्रा टेबल का भी ऑप्शन आता है। मान लीजिए ये टेबल तो बन गया, अभी हमको क्या करना है, यहाँ से कहीं भी टेबल एक और बनाना है तो आप यहाँ जाओगे, ड्रा टेबल पर क्लिक करना है, इस पॉइंटर को देखेंगे पेंसिल के रूप में कन्वर्ट हो चुका है। इसके बाद करना क्या है, बस जहाँ से बनाना टेबल वहीं पर ऐसे आ, मतलब प्रेस करके इसको ड्रैग कर देना, खींच देना है। जितना दूर तक खींचेंगे उतना ये टेबल का निर्माण कर देगा। बस सिंपल है, कुछ करना है नहीं इसमें। तो यहाँ से आप टेबल बना सकते हो, ठीक। तो ये हो गया टेबल। और बाकी जब आप जैसे इंसर्ट मेनू पर हो टेबल में ये सब बना लेते हो या टेबल पर डबल क्लिक करोगे तो यहाँ पर टेबल डिजाइन ऑप्शन आता है। यहाँ से भी आप बहुत कुछ चेंजिंग वगैरह कर सकते हैं, जैसे पेन का कलर क्या होता है और ये सब क्या होता है ना, पेन का कलर वगैरह क्या होता है, ये सब सेट कर सकते हो, ठीक। तो इंसर्ट में चलते हैं, इंसर्ट में ये सब हमारा कंप्लीट हो जाएगा। एक्सेल से यहाँ पर मतलब स्प्रेडशीट भी ला सकते हैं, ठीक। यहाँ पर अगर एक्सेल का मैं वर्कशीट लाना चाहता हूँ तो ऐसे क्लिक करके देखो एक्सेल का ला सकते हैं। और एक्सेल का वर्कशीट लाने के बाद ना इस पर आप मतलब फार्मूला का भी प्रयोग कर सकते हो। कुछ करना नहीं है, बस आपको डाटा लिखना है। डाटा लिखने के बाद उसको जोड़ने के लिए इक्वल टू इतना प्लस इतना लिख करके इंटर मार दोगे तो ये फार्मूला भी काम करता है टेबल में, ठीक। तो एम एस वर्ड में भी हम एक्सेल के टेबल को ला सकते हैं आसानी से। टेबल को डिलीट करना है तो इस पर राइट क्लिक करना, और डिलीट टेबल पर क्लिक कर देना, टेबल डिलीट हो जाएगा। इसके आगे है तीसरा जो ग्रुप है इलस्ट्रेशन ग्रुप है। इलस्ट्रेशन ग्रुप का मतलब होता है चित्रकारी। तो यहाँ देखिए पिक्चर पर क्लिक करके हम दिस डिवाइस में जाएंगे और जहाँ भी कहीं पिक्चर मतलब सेव है उसको डबल क्लिक करके हम इसमें ला सकते हैं। जैसे देखिए मैंने एक पिक्चर को इसमें ड्रैग करके लाया। अब ये फ़ोटो इधर उधर ले जाने में जा नहीं रहा है। क्यों नहीं जा रहा है? क्योंकि इसका अलाइनमेंट सेट नहीं है। तो यहाँ पर इसको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद इसको ना रैप कर देना, टेक्स्ट रैप कर देना, इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर देना, ठीक है। अब इसको आप कहीं भी इजीली मूव कर सकते हो। देखो जा रहा है ना, करना क्या है, डबल क्लिक करना है, रैप टेक्स्ट में जाना है, इसमें से कोई भी एक ले लेंगे। स्क्वायर करेंगे तो टेक्स्ट मैटर के चारों तरफ मतलब टेक्स्ट मैटर होगा, बीच में ये रहेगा, ठीक है। ये ढेर सारी सेटिंग है, सब कर लेना। बिहाइंड टेक्स्ट है, ये होता क्या, टेक्स्ट मैटर के पीछे सेट होता है। जैसे आपने कुछ लिखा और लिखने के बाद इसको जब सेट करेंगे तो ये ऊपर हो रहा है, लेकिन मतलब यही जो है ऑप्शन आप यहाँ से क्लिक करके बैक कर सकते हैं। तो ये टेक्स्ट मैटर के पीछे फ़ोटो सेट हो जाता है। तो ये सब सेटिंग है, आप कर लीजिएगा अच्छे से। अगला है शेप। शेप्स में जाएंगे तो विभिन्न आकार की आकृतियों का निर्माण हम इसमें कर सकते हैं। जैसे आ, मैं इसको गायब करता हूँ टेक्स्ट मैटर को। यहाँ से शेप में गए, जैसे हमको मान लीजिए कुछ बनाना है फिगर्स वगैरह, तो यहाँ से जैसे मैं फ्लैग बनाने के लिए ये सिंबल्स ले लिया और इस सिंबल्स को मैं कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ या डुप्लीकेट दबा देना, ठीक है। कंट्रोल प्लस डी दबा दोगे तो डुप्लीकेट बन जाएगा किसी एक को सिलेक्ट करके। उसके बाद ये तीन ले लेना, सेट करना, ऊपर वाले का कलर आपको चेंज करना है, डबल क्लिक करोगे या फिर ऐसे क्लिक करके यहाँ से जा करके इसमें से कोई भी कलर, कोई भी कलर का मतलब जैसा हमारा फ्लैग उस कलर में लेना। तो यदि कलर नहीं मैच कर रहा तो आप मोर फिल कलर पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप कलर को मैच करा सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप कलर को मैच करा सकते हैं और ओके करेंगे तो ये कलर आ जाएगा इसी हिसाब से। और ये वाइट कर देना आप लोग यहाँ से, ठीक। और फिर इस पर क्लिक करके यहाँ से ग्रीन ले सकते हो, ठीक। ये हो गया। अब इसमें आपको चौबीस तीली सेट करना है तो फिर वहीं जाएंगे आप, शेप्स में जाएंगे, यहाँ चौबीस देखे लिख, लिखा ना स्टार एंड बैनर्स, तो चौबीस वाला ले लेना स्टार, इसको ऐसे क्लिक करना। जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसकी साइज आ जाएगी। इसको ना आप दोनों को सेम करना, अगर सेम नहीं करोगे ना तो ये अंडाकार भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ से इसको क्या करना है, ऐसे ये देखो पॉइंटर येलो कलर दिख रहा है पॉइंट, इसको क्या करना है दबा करके बीच में सेट करोगे तो ये आपका ना ऐसे तीली के रूप में सेट हो जाएगा। इसको अब ऐसे बीच में सेट करना है। जब आप बीच में इसको सेट करोगे तब इसके आकार में कुछ चेंजिंग हो जाती है। तो इसको ना बयालीस अगर है तो जीरो दशमलव बयालीस दोनों ही रहने देना, ठीक। तब ये पूरी तरीके से आपका सर्कल में रहेगा। अभी देखो इसको थोड़ा सा जूम करके और बढ़िया से बनाते हैं।
इसके बाद इसको क्या करना है, एक सर्कल में सेट करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे, शेप में जाएंगे और एक सर्कल ले लेंगे, ठीक है। सर्कल लेंगे तो वो ये भी क्या है, उतने ही साइज़ का होना चाहिए जितना कि हमारा ये है, ठीक है। तो इसको भी हम बयालीस कर देते हैं, जीरो दशमलव फोर टू, ठीक, इतना हो गया। अब ये जब रखते हैं तो हमारे पीछे का जो तीली था चौबीस तीली, वो नहीं दिख रहा है। इसको क्या करना, ट्रांसपेरेंट कर देना। डबल क्लिक मारोगे तो ये स्मार्ट मतलब सेव फॉर्मेट का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से फिल वाले में जा कर के इसको नो फिल कर लेना। नो फिल करने का मतलब होता है ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, ठीक है। अब ये दिखने लगा आपको। अब इसके बाद करना क्या है, अब इसके बाद हमको इसमें स्टिक लगानी है एक बड़ी सी लंबी सी। तो क्या करना है, फिर आप इंसर्ट में जाएंगे, यहाँ शेप में जाएंगे और शेप में से किसी भी एक रेक्टेंगुलर बॉक्स को लेकर के ऐसे ड्रैग कर देंगे, ठीक है। अब ऐसे करके आप विभिन्न प्रकार के मतलब सिंबल्स वगैरह जो भी चिन्ह हैं, चिन्ह है इसमें है ना, शेप आकृतियाँ सब मतलब आसानी से निर्माण कर सकते हो कोई भी एक लेकर के, ठीक। तो ऐसे आप कलरिंग वगैरह भी कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। तो ये सब बना लेना, शेप से मिलेगा आपको। अगला आइकॉन्स है, आइकॉन्स तो फ़िलहाल ये ऑनलाइन चलता है। आप यहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो ऑनलाइन नेट कनेक्ट होना चाहिए आपके computer में, तो यहाँ से आ जाएगा। थ्री डी मॉडल पर करेंगे तो ये भी ऑनलाइन नेट से आता है, मतलब ये भी क्या होता है, आकृतियों को लाता है, लेकिन वो थ्री डी में रहता है। कहने का मतलब थ्री डायमेंशन में रहता है, मतलब उसको रोटेट कर सकते हो उस इमेज को। और ये आपका टू डी में है, ये रोटेट नहीं होगा। स्मार्ट आर्ट है, इसी तरीके से इसको मैं डिलीट करता हूँ। इसके बाद हमारा, हाँ डिलीट किया मैंने, कंट्रोल प्लस ए से सिलेक्ट किया, कंट्रोल प्लस ए से सिलेक्ट ऑल किया और फिर डिलीट बटन दबाया है, ठीक है। अभी मत पूछना डिलीट कैसे हुआ है, ठीक। इसके बाद है स्मार्ट आर्ट, इस पर क्लिक करेंगे। स्मार्ट आर्ट का मतलब जैसे लाइफ साइकिल से लेकर के हियरार्किकल डाटा को अगर हम बनाते हैं, है ना, तो इसका प्रयोग करते हैं। जैसे मान लीजिए हम मेमोरी को क्लासीफाई करना चाहते हैं तो उसके लिए डाटा बनाएंगे, तो यहाँ से हम इसको ले लेते हैं और ओके कर देते हैं, ठीक। अब ये यहाँ पर कंप्लीट होता है तो इसमें विभिन्न प्रकार के फॉर्मेट में भी दिखता है, ठीक। यहाँ से इसको ले लिया। कलर अगर देखेंगे तो इसमें से विभिन्न प्रकार के कलर भी हमको मिल जाते हैं। अब जैसे मैं यहाँ पर लिख दिया मेमोरी, यहाँ पर मैंने लिख दिया मेमोरी। अब मेमोरी होती है दो प्रकार की, तो इसको क्या करेंगे, इसमें हम एक और जोड़ेंगे, ठीक है। तो add shape, add shape after, after मतलब इसके बाद, ठीक। अब इसमें हम लिखेंगे रैम और इस सॉरी इसमें लिखेंगे प्राइमरी मेमोरी, प्राइमरी मेमोरी और इसमें लिखेंगे सेकेंडरी मेमोरी, और इसी प्रकार से फिर हम इसमें भी ऐसे बनाएंगे। ये फ़िलहाल डिलीट करना पड़ेगा हमको क्योंकि ये अलग है, ठीक है। तो मैंने इन दोनों को डिलीट किया। अब ये दो बने हमारे पास। तब इसमें हमको क्या करना है, जोड़ना है। राइट क्लिक करेंगे, ऐड शेप आफ्टर करेंगे, ठीक है। ऐड शेप आफ्टर या ऐड शेप बिलो, बिलो कर देना, ठीक है। तो बिलो करोगे तो ये प्राइमरी मेमोरी में आएगा। तो प्राइमरी मेमोरी होता है दो रैम और रोम। तो यहाँ पर एक बॉक्स और आपको बनाना पड़ेगा, इसी में लेकर के बनाइएगा ना। Right click add shape below कर देना, ऐड शेप बिलो। तो इसमें देखो दो बन चुका है। अब इस दोनों को आप कहीं पर भी ऐसे सेट कर सकते हो या ऐसे सेट कर सकते हो। ये एक बेहतरीन डाटा बनेगा आपका, जान लीजिए, ठीक है। जैसे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है हर एक मतलब डाटा का। तो यहाँ पर हम जैसे इसमें लिख दिया रैम मेमोरी हो गई हमारी, और पहला दूसरा का होगा रोम हो गया, ठीक। तो इस तरीके से आप डाटा का निर्माण कर सकते हो इसमें। अब इसी तरीके से बाकी आप सेकेंडरी मेमोरी का भी बना सकते हो। सेकेंडरी मेमोरी होता क्या है ना, कितने प्रकार का होता है। तो इस तरीके से आप डाटा का निर्माण कर सकते हो आप इसमें स्मार्ट आर्ट का प्रयोग करके, ठीक। तो इसको फिर मैं क्लियर करता हूँ, आगे चलता हूँ। चार्ट ऑप्शन है। चार्ट का मतलब होता है आप एम एस वर्ड में मतलब ग्राफ का निर्माण कर सकते हो, एक्सेल के ग्राफ में ना। तो यहाँ पर देखिए विभिन्न प्रकार के चार्ट दिखाई पड़ रहे हैं। जैसे मैं इसमें से कॉलम, पाई बार ये सब है, तो कॉलम वाला मैं एक ले लेता हूँ यहाँ से डबल क्लिक करके। जब ये कॉलम का चार्ट आता है तो नीचे एक्सेल की एक सीट भी आ जाती है ना। वैसे है तो वर्ड में ही ये चार्ट इन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में ही बनाएगा, लेकिन एक्सेल का एक पार्ट वो ओपन होकर के आता है। इसी में आपको डाटा का निर्माण करना है। तो मैं सबको डिलीट करता हूँ, एक तरफ लिखता हूँ नेम और एक तरफ लिखता हूँ सैलरी, ठीक। नेम में मैंने लिखा रमेश, महेश, सुरेश, अजय, गोपाल। तो ये सब हो गए हमारे एम्प्लॉय। और उसके बाद इन लोगों की सैलरी में रखता हूँ दस हज़ार, बारह हज़ार और यहाँ पर बारह हज़ार पाँच सौ और चौदह हज़ार पाँच सौ, सोलह हज़ार, ठीक। तो जिसकी जितना सैलरी रहेगी उसी हिसाब से उसका ये बार ऊपर बढ़ेगा, ठीक है, ये कॉलम बढ़ेगा। तो ये होता है हमारा एक चार्ट। इस तरीके से हम किसी भी डाटा को एक चार्ट के रूप में यहाँ पर प्रदर्शित कर सकते हैं। डाटा बनने के, चार्ट बनने के बाद जो है ना, आप इस चार्ट के टाइप को चेंज कर सकते हैं। जैसे आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से मान लीजिए आपको लेना पाई वाला, पाई वाले पर लेकर के ऐसे क्लिक कर देंगे, ओके कर देंगे। अब जिस व्यक्ति का सैलरी ज़्यादा होगा उसका ये वाला भाग क्या होगा, ज़्यादा होगा। जैसे देखिए अजय का ज़्यादा है तो अजय का ये वाला ज़्यादा है, ये वाला भाग क्या है, ज़्यादा है। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, चार्ट का निर्माण कर सकते हैं। इसके आगे चलते हैं।
स्क्रीनशॉट है, आप किसी भी चीज़ का स्क्रीनशॉट ले सकते हो यहाँ से आसानी से इसके लिए, ठीक है। ऐसे क्लिक करोगे तो इसका स्क्रीनशॉट देखिए, अब ऐसे क्रैप क्रॉप कर सकते हो, ऐसे सेलेक्ट करोगे तो ये स्क्रीनशॉट यहाँ पर आपका, ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, एम एस वर्ड 2021 में है। जैसे आप मान लीजिए किसी नोट्स को तैयार कर रहे हैं, अब उसमें मान लीजिए आपको टास्क बार के बारे में बच्चों को बताना है या नोट्स बनाना है, तो यहाँ पर बेसिकली लिखोगे टास्क बार। अब टास्क बार होता क्या है, टास्क बार डेस्कटॉप के सबसे नीचे वाली पट्टी को कहते हैं, जिसमें start button, quick launch tool bar और इधर नोटिफिकेशन एरियाज क्या होते हैं, प्रदर्शित होते हैं। अब इसमें आपको टास्क बार का ऐड करना है, उस टास्क बार के पिक्चर को क्या करना है, ऐड करना है। तो करना क्या है, आप इंसर्ट में जाओगे, इंसर्ट में जाने के बाद स्क्रीनशॉट में जाओगे, स्क्रीनशॉट क्लिपिंग पर क्लिक करोगे, उसके कुछ सेकंड बाद ये इस तरीके से होगा और इसको आपको क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक सिलेक्ट कर लेना है। बस लो स्क्रीनशॉट ले लिया आपका। तो इसको आप ऐसे बड़ा भी कर सकते हो, यहाँ से चौड़ा भी कर सकते हो। तो इस तरीके से आप क्या करोगे, स्टूडेंट्स को पढ़ा भी सकते हो, नोट्स भी बना सकते हो अच्छा सा, वो भी एक पिक्चर के साथ, स्टेप बाय स्टेप, ठीक। तो बहुत ही अच्छी सेटिंग है ये। आगे चलते हैं इंसर्ट में, फिर इसमें देखो, इसमें विकीपीडिया एड्स इन दे दिया है, इसका कोई ज़्यादा यूज़ नहीं है इसमें, ये फालतू की चीज़ है, ठीक है। आगे चलते हैं मीडिया में, ऑनलाइन वीडियोस वगैरह दिया है, तो फिलहाल ऑनलाइन वीडियोस हमको कुछ करना नहीं, इसमें इनकोड वगैरह इंसर्ट नहीं करना है, ठीक है। ये जैसे ऑनलाइन वीडियो यहाँ पर यूआरएल वगैरह लिखोगे तो नेट्स की वीडियो आपकी इसमें आ जाएगी, ठीक। लिंक में चलते हैं, लिंक में ये थोड़ा कुछ ऑप्शंस है जो इंपॉर्टेंस है, जैसे लिंक है, लिंक से होता क्या है, हम किसी भी डॉक्यूमेंट को लिंक कर सकते हैं। जैसे मान लेते हैं कि अभी मैंने एक टेबल बनाया था, तो एक बार फिर से मैं टेबल बना करके कुछ डाटा आप लोगों को दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पर मैंने लिख दिया स्टूडेंट का नेम, और गलत हो गया एक मिनट, मैं इसमें दो दो तीन रो ले लेता हूँ, तब समझ में आएगा आप लोगों को। जैसे मैंने इतना लिया, यहाँ पर लिखा नेम, यहाँ पर लिख दिया एड्रेस, और यहाँ पर मैंने लिख दिया व्यू फोटो, व्यू फोटो, ठीक। अभी मैं यहाँ पर लिख दिया मान लो रमेश, और यहाँ पर लिख दिया मान लो अकबरपुर। अब यहाँ पर व्यू फोटो में मैं लिख दिया क्लिक हेयर, क्या लिख दिया, क्लिक हेयर। अब फोटो तो सेट कर नहीं पाओगे इसमें, क्योंकि इस सेल की जो लंबाई चौड़ाई वो उतना बड़ी तो है नहीं, अगर करोगे फ़ोटो तो इतना बड़ा करना पड़ेगा और हमको इतने में एडजस्ट करना है, तो इसमें हम लिंक लगा देंगे। लिंक लगाने का मतलब ऐसे सिलेक्ट करेंगे इसको और इंसर्ट में जा कर के लिंक वाले पर क्लिक कर देंगे, तो ये हाइपर लिंक का एक बॉक्स खुलेगा, डायलॉग बॉक्स। तो यहाँ पर आपको जाना पड़ेगा क्लिक करके डेस्कटॉप पर, मतलब जहाँ पर आप फ़ोटो रखे हो। तो फ़िलहाल मेरे computer में तो डेस्कटॉप पर मैं गया और डेस्कटॉप पर जाने के बाद भी हमको कुछ नहीं मिला फ़िलहाल, क्योंकि हमारे डेस्कटॉप पर कोई फ़ोटो है ही नहीं। आ, रमेश रमेश नाम का जो फोल्डर है इसको ओपन करता हूँ, इसमें भी नहीं है। तो मिलेगा वो फ़ोटो किसमें, पिक्चर में, पिक्चर में जाते हैं, कैप्चर और टी एस ए, ये है क्या चीज़, राइट क्लिक करके चलो ओपन करके देखते हैं भी। तो यहाँ पर इसको हम सिलेक्ट कर दिए हैं, ठीक है। जैसे ही आप पिक्चर फाइल को क्लिक कर दोगे, यहाँ पर लोकेशन दे दोगे, ये इसका कलर जो ब्लू हो जाएगा, ठीक है। वैसे एग्जाम में भी क्वेश्चन आते हैं कि हाइपर लिंक लगे हुए टेक्स्ट का कलर कैसा होता है, तो ब्लू होता है। और इस पर जब हम जाएंगे तो कंट्रोल बटन को होल्ड करके जाएंगे, होल्ड करेंगे तो ये पॉइंटर इस तरीके से फिंगर्स बनेगी और इसको क्लिक करेंगे, तब क्लिक करने के बाद जो है ना यस करेंगे तो उसमें जो फाइल लिंक है, उसमें जो भी फ़ोटो लिंक है वो क्या होगा, ओपन हो जाएगा। जैसे इसमें आप उस रमेश नाम का जो जो भी व्यक्ति होगा उसका आप फ़ोटो लिंक करोगे, ऐसा सिलेक्ट करके सिलेक्ट करके कंट्रोल प्लस के भी दबा सकते हो, के दबाओगे ये आएगा। यहाँ से आपको उसको फ़ोटो को क्लिक करके क्या कर देना है, ओके कर देना है। उसके बाद उस पर जाएंगे, देखने के लिए क्लिक करेंगे, होल्ड करके यस करेंगे, उसका फ़ोटो दिख जाता है। तो ये होता है हाइपर लिंक, ठीक। तो इसको मैं क्लियर करता हूँ। फिर इसी तरीके से बुक मार्क आता है। बुक मार्क मतलब हम सेव करते हैं। जैसे मान लेते हैं हमारे पास एक पैराग्राफ है और एक इस पैराग्राफ में हमने स्टूडेंट्स को कुछ यहाँ तक बता दिया है, पढ़ा दिया है और बाकी यहाँ से हमको पढ़ाना अगले दिन है। तो मैं क्या करता हूँ, जहाँ तक मैंने पढ़ाया है उसको एक सेव कर लेता हूँ बुक मार्क के रूप में। तो मैंने इसको सिलेक्ट किया, बुक मार्क पर गए हम और यहाँ पर एक नाम लिख देते हैं। जैसे मान लो उस डेट लिख देना, टू डे मतलब, या जो भी कुछ है मैटर लिख करके ऐड कर देना, बैक आ जाना। अब इसको आप सेव किए रहोगे, ठीक। अगले दिन जब आप इसको ओपन करोगे तो आपको बुक मार्क में जाना है और यहाँ से गो टू कर दोगे, ठीक है। मतलब टू डे वाले पर क्लिक करके गो टू कर दोगे तो ये जितना एरिया आप पढ़ा चुके हो या जानना चाहते हो, सेव किस में किए थे बुक मार्क में, उतना आपका यहाँ पर ऐड हो जाता है और वो हाईलाइट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से आप जान सकते हो बुक मार्क में ऐड करके। इसके बाद आगे चलते हैं। यदि किसी शब्द पर या किसी सेंटेंस पर आप टिप्पणी करना चाहते हो तो यहाँ से comment कर सकते हो। comment में करोगे, जैसे ये वाक्य किसने कहा था, मान लीजिए ये पैराग्राफ रमेश ने कहा है, ठीक है। तो यहाँ से इसको आप comment ऐड कर सकते हो। देखो इस पैराग्राफ में comment ऐड किया गया है, रमेश ने इसको कहा है। फिर नेक्स्ट पैराग्राफ में किसी और comment को ऐड कर सकते हो, ठीक। ये comment होता है। बाकी लगे हुए comment को भी आप, इसके बाद हमारा अगला ऑप्शन आता है इंसर्ट मेनू में हेडर एंड फुटर का। तो हेडर क्या होता है, फुटर क्या होता है और पेज नंबर क्या होता है। हेडर जो होता है वो डॉक्यूमेंट, मतलब डॉक्यूमेंट के प्रत्येक पेज में सबसे ऊपर सेट होता है हेडर, जिसको में हम अपने डॉक्यूमेंट्स के टाइटल्स के बारे में लिख सकते हैं, लेसन के बारे में लिख सकते हैं या कोई अन्य मैटर को लिख सकते हैं। और याद रखना है हेडर और फुटर जो होता है डॉक्यूमेंट के प्रत्येक पेज में लगता है। हेडर डॉक्यूमेंट के प्रत्येक पेज में ऊपर और फुटर प्रत्येक पेज में नीचे सेट होता है। जैसे अभी देखो आ, वैसे यहाँ पर आप हेडर पर क्लिक करोगे तो ये पूछता है किस टाइटल में आपको हेडर चाहिए, मतलब किस स्टाइल में आपको चाहिए। तो मैं ये वाला ले करके यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और हेडर में मैं यहाँ पर कुछ चीज़ें लिख देता हूँ। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा टेक्स्ट मैटर के कलर को चेंज कर देता हूँ, ठीक है। तो उतना दूर तो नहीं लिखेगा, यहाँ से लिखेगा ये मैटर। तो यहाँ पर जैसे मैं लिख दिया computer Gyan Classes, ठीक है, computer Gyan Classes, और इसको सिलेक्ट करके मैंने इसको क्या कर दिया, बड़ा कर दिया। ये मैटर पहले का लिखा गया है जो उसके पिक्चर के पीछे सेट था, इसलिए प्रदर्शित नहीं हो रहा था। तो ये एक हेडर बन चुका है और इसको सिलेक्ट करके हम बहुत से यहाँ से डिज़ाइंस वगैरह दे सकते हैं, इसको बड़ा कर सकते हैं, इसको और ऊपर भी सेट कर सकते हैं ऐसे, ठीक है। डबल क्लिक करेंगे और ये सेंटर में भी कर सकते हैं। तो ये हमारा हेडर सेट हो चुका है। और याद रखना हेडर प्रत्येक पेज में लगता है, तभी हमारे पास एक ही पेज है। और जैसे ही हम आ, मतलब एक और पेज को यहाँ से ब्लैंक पेज को इंसर्ट करते हैं, दूसरे पेज पर भी हेडर अपने आप आ जाता है। तो ये हेडर होता है। इसी तरीके से हम फुटर भी सेट कर सकते हैं। फुटर सेट करने के लिए करना क्या आपको, आ, बस यही फुटर वाले ऑप्शन में जाना और यहाँ से जो भी आपको फुटर पसंद हो स्टाइल डिज़ाइन उस पर ऐसे क्लिक करना और यहाँ पर आकर के डॉक्यूमेंट के बारे में लिख देना। जैसे यहाँ पर मैंने लिखा Microsoft Office दो हज़ार सॉरी इक्कीस और उसके बाद माइक्रो किंग यहाँ पर ऑथर हो गया। बस करना कुछ नहीं है। यहाँ पर ये अपने आप हो गया हेडर, ये हो गया फुटर, फिर हेडर, फिर हो गया फुटर। तो ये होता है हेडर और फुटर। हेडर फुटर डॉक्यूमेंट के प्रत्येक पेज में सेट होता है। और इसके आगे हम चलते हैं, फिर आता है पेज नंबर। पेज नंबर भी वही चीज़ है, फिर इसको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि पेज नंबर पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर पूछता है टॉप बॉटम मार्जिन्स में कहाँ पर आपको सेट करना है। तो मैं यहाँ पर सबसे नीचे ले लेता हूँ बॉटम में, पेज के बॉटम में इस साइड में ले लेता हूँ। तो यहाँ पर देखोगे वो वाला मतलब हेडर हट करके यहाँ पर इस पेज नंबर वाला आ गया होगा, ठीक है। तो ऐसे भी सेट कर सकते हो, बाकी यहाँ पर भी तो दिख रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, आप कोई भी फॉर्मेट चूज कर सकते हो, ठीक। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसा उसको प्रदर्शित करना चाहते हो। इसके बाद है टेक्स्ट बॉक्स। टेक्स्ट बॉक्स का प्रयोग करके आप पेज में कहीं पर भी एक टेक्स्ट बॉक्स बना सकते हो और बनाने के बाद उसमें कोई भी मैटर लिख सकते हो, लिखने के बाद उसको कहीं पर भी ऐसे ले जा करके सेट कर सकते हो, ठीक। अब टेक्स्ट बॉक्स के बाद हम देखते हैं अगला है क्विक पार्ट। क्विक पार्ट में कुछ ज़्यादा यूज़फुल ऑप्शंस नहीं है तो इसको हम छोड़ रहे हैं। अगला है वर्ड आर्ट। वर्ड आर्ट जो होता है ये मतलब एक डेकोरेटिव टेक्स्ट मैटर को इंसर्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। Word art decorative text matter को यूज़ करते हैं। जैसे अभी मैंने Computer Gyan Classes लिखा है तो ये Computer Gyan Classes इसमें बहुत अच्छे से डिज़ाइंस में लिखता है। जैसे यहाँ पर लिख दिया मैंने Computer Gyan क्लासेस, ठीक। तो इस तरीके से हम इसको क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। देखो, और इसको कहीं पर भी ऐसे सेट कर सकते हैं। इसमें हम इसको यहाँ पर क्लिक करके आ, मतलब किसी भी टेक्स्ट मैटर के ऊपर या पिक्चर के ऊपर या पिक्चर के पीछे या टेक्स्ट मैटर के ऊपर या पीछे सेट कर सकते हैं, है ना। Bring to front, send to back करके। और यहाँ से इसको हम देखिए ऐड इफेक्ट भी कर सकते हैं, थ्री डी में भी इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ से ट्रांसफॉर्म भी कर सकते हैं, मतलब गोले में लिख सकते हैं या फिर इस तरीके से डिज़ाइन में लिख सकते हैं, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पर ऐसे लिखने के लिए आपको ऐसे लिख करके खींचना पड़ेगा और इस भाग को भी ऐसे सेट करना पड़ेगा। तो मैटर जब ज़्यादा रहेगा आपका तो ये अच्छे से लिखेगा, ठीक। तो इस तरीके से आप डिज़ाइन का प्रयोग कर लेना वर्ड आर्ट का। वर्ड आर्ट एक डेकोरेटिव टेक्स्ट मैटर है जिससे हम डिज़ाइन वाले अक्षर को लिखते हैं। आगे चलते हैं ड्रॉप कैप। ड्रॉप कैप होता है क्या? ड्रॉप कैप एक मतलब एक एक तरीके का स्टाइल है जो किसी भी शब्द के पहले अक्षर में सेट होता है। जैसे मान लेते हैं यहाँ पर मैंने लिखा in this word any work is not high और लो, ऐसे लिख दिया, या फिर मैं इंटर मार करके रैंड वाला फार्मूला यूज कर दिया तो ये पैराग्राफ आ गया, ठीक है। या इसको ऊपर वाले को हटा देते हैं। अब देखो वर्ड ये ड्रॉप कैप है क्या, ये किसी भी शब्द के पहले अक्षर में लगेगा और बाय डिफ़ॉल्ट ये तीन लाइन में लेकर जाएगा। जैसे वी बड़ा हो जाएगा, पहला अक्षर क्या होगा, बड़ा हो जाएगा। जैसे न्यूज़पेपर वगैरह में आप लोग देखते होंगे कि पहला जो कैरेक्टर होता है वो बहुत बड़े में होता है और उसके बाद उसके पीछे जो है तीन, बाय डिफ़ॉल्ट तीन या चार या वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना सेट करना चाहते हो, उसको सेट करके हम यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर ड्रॉप कैप पर जब हम क्लिक करेंगे ऑप्शन वाले पर, तो ये पूछता है कि लाइंस टू ड्रॉप, मतलब कितनी लाइन आप पीछे सेट करना चाहते हो। मैं यहाँ पर आठ कर देता हूँ तो ये पीछे उसके आठ लाइनें सेट हो जाती हैं। लेकिन एग्जाम में पूछता है बाय डिफ़ॉल्ट कितनी लाइन में सेट होता है, तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारा तीन लाइन में सेट होता है। और ड्रॉप कैप है क्या? ड्रॉप कैप एक तरीके का मान लेते हैं स्टाइल्स है जो किसी भी शब्द के पहले अक्षर में सेट होता है। याद रखना ये शब्द के पहले अक्षर में होता है। और ड्रॉप कैप लगाने के लिए आपको कुछ करना नहीं है, बस इंसर्ट टैब में जाना और यहाँ पर टेक्स्ट वाले ग्रुप में आ जाना, ड्रॉप कैप यहाँ से सेट कर सकते हो। बाकी इधर सेटिंग आप लोग देख ही रहे हो क्या है, डिस्टेंस भी कर सकते हो, टेक्स्ट फ्रॉम मतलब कितना दूरी रहे इसमें, है ना, ऐसे बढ़ा दोगे, ठीक, ये सब सेट कर लेना। नेक्स्ट इसके आगे चलते हैं, सिग्नेचर लाइन है, सिग्नेचर लाइन भी ऐड करेंगे हम लोग अपने डॉक्यूमेंट में। यहाँ पर जैसे नाम लिखेंगे किसी भी व्यक्ति का, मान लीजिए मैंने लिख दिया रमेश का, और यहाँ पर एग्जाम मतलब ये है क्या, ये आ, मतलब क्लास टीचर है, ठीक है।
और इसका ईमेल यहाँ पर लिख देंगे रमेश एक दो तीन, वैसे ये एक्चुअल में नहीं है, आप लोग ईमेल मत करना, डॉट कॉम, ठीक है, जी मेल डॉट कॉम ऐड कर देंगे। उसके बाद ये बन करके आ जाता है। अब इसको आप कहीं पर भी ले जा कर के नीचे पीछे ऊपर ऐड कर सकते हो, ठीक। तो ये आपका एक सिग्नेचर का बॉक्स आ जाता है, मतलब कहीं पर भी आप इसको सेट करके ऐसे सिग्नेचर लाइन बोल सकते हो। नेक्स्ट आता है डेट एंड टाइम का। यदि आपको यहाँ पर डेट और टाइम चाहते हैं, कहीं पर भी डेट और टाइम चाहते हैं तो इंटर मार्क कर रखें यहाँ पर, और आपको करना है कि डेट एंड टाइम पर क्लिक कर देना। ये पूछता है किस रूप में आपको डेट एंड टाइम चाहिए, तो यहाँ से हम ये वाला डेट एंड टाइम भी ले सकते हैं, ठीक है। ऐसे क्लिक करके ओके मार देना, तो आज का वर्तमान डेट और टाइम आ जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद ऑब्जेक्ट आता है। ऑब्जेक्ट का मतलब होता है किसी दूसरे प्रोग्राम से पिक्चर फाइल या किसी भी डाटा को दूसरे प्रोग्राम के डाटा को इसमें आपको इंसर्ट करना है। जैसे मैं एक्सेल का चार्ट ले लेता हूँ यहाँ पर, तो अब देखेंगे एक्सेल का चार्ट पूरी तरीके से ओपन होकर के इसमें आएगा, ठीक है। कुछ करना नहीं, ओपन करना, क्लोज कर देना, ये ऑटोमेटिक इसमें आ जाएगा। डाटा में चेंजिंग चाहते हो तो डबल क्लिक मारना, उसके बाद एडिट करने का भी ऑप्शन भी आ जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो इसमें घबराने कोई बात नहीं है, आप इसमें ला सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट इसको हम क्या करते हैं, डिलीट कर देते हैं, ठीक। इसके बाद हमारा आता है सिंबल्स ग्रुप और इक्वेशन। सिंबल्स ग्रुप में इक्वेशन और सिंबल आता है। इसका प्रयोग ज़्यादातर हम लोग जब मैथ वगैरह के पेपर्स बनाते हैं या फिर कोई डॉक्यूमेंट्स का निर्माण करते हैं तो कुछ सिंबल यूज़ करने पड़ जाते हैं, ठीक है। इक्वेशन मतलब मैथमेटिकल इक्वेशन यूज़ करना पड़ जाता है, तो यहाँ से हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से इंसर्ट न्यू इक्वेशन पर क्लिक करेंगे तो ये देखो इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पर भी ढेर सारे सिंबल्स आ जाते हैं, आप क्लिक करके कोई भी एक मैटर ले सकते हो। जैसे मैं ये ले लिया बॉक्स, इसमें ऊपर लिख दिया मैं पंद्रह और नीचे लिख दिया तीन। तो इस तरीके से आप अपने मतलब मैथ के पेपर को बना सकते हैं यहाँ से, ठीक। इंसर्ट मेनू में फिर इंसर्ट टैब में आप फिर सिंबल्स में आते हैं। सिंबल्स का प्रयोग हम वहाँ पर करते हैं जहाँ पर हमें कुछ ऐसे सब चिन्हों का प्रयोग करना पड़ जाता है जो कीबोर्ड में नहीं होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम इसके फॉन्ट के टाइप को चेंज करके भी विभिन्न प्रकार के अलग-अलग सिंबल्स को यूज़ करके डबल क्लिक करके यहाँ से ले सकते हैं। और एक कमाल की चीज़ ये है कि यदि आप हिंदी टाइपिंग कर रहे हो, है ना, यदि आप हिंदी टाइपिंग करते हो और आपको कोई अक्षर नहीं मिलता है तो यहाँ से आप ले सकते हो, ठीक है। और अगर आ, मतलब ये अक्षर ले लिए, जैसे मैं यहाँ पर आ, ले लेता हूँ कुछ ऐसा मैटर जो ना बनता हो कीबोर्ड से। कीबोर्ड से मान लीजिए ये नहीं बनता है, ठीक है, कीबोर्ड में ये नहीं बनता है, इसका कोड है, यहाँ पर देखोगे अल्ट प्लस जीरो दो सौ पच्चीस है, तो इसको मैं इंसर्ट करता हूँ तो यहाँ पर ये बन तो गया, ठीक है। लेकिन अगर हमें कीबोर्ड से बनाना है तो लेफ्ट साइड का अल्ट दबा करके जीरो दो सौ पच्चीस हमको टाइप करना है तो ये बन जाएगा। बना क्यों नहीं? क्योंकि हमने इधर फॉन्ट को चेंज नहीं किया, इसको हिंदी फॉन्ट करना, अल्ट प्लस जीरो दो सौ पच्चीस इतना दबाओगे तब जाकर के ये मैटर बनता है, ठीक है। तो इंसर्ट इंसर्ट टैब में बस यहीं तक था, इसके आगे अब नेक्स्ट वीडियोज़ में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।